हम लोग कल 350 नंबर क्वेश्चन तक कर चुके थे। यह क्वेश्चन हम लोगों का लास्ट क्वेश्चन था। आज फिर से यहीं से हम लोग शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, मतलब 350 नंबर का क्वेश्चन, सरदार कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? सरदार सरोवर बांध, तिलैया बांध या तलैया बांध, गांधी सागर बांध, नागार्जुन सागर बांध। देखिए हम लोग बार बार कल यह बात कर रहे थे कि नागार्जुन सागर बांध जो है आपका कृष्णा नदी पर है, तो यह एकदम सुमेलित है। कृष्णा नदी तेलंगाना आंध्र प्रदेश के एरिया में पड़ता है। गांधी सागर बांध जो है चंबल नदी पर है। इस पे हम लोगों ने परिचर्चा की थी कि दो बांध और हैं, गांधी सागर, जवाहर सागर और महाराणा प्रताप। ठीक, तीन बांध है जिसमें से गांधी सागर जो है कहाँ पर है? एमपी वाले रीजन में है। जवाहर और राणा प्रताप आपका राजस्थान में। यह क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछा जाता है, इनके डिफरेंशिएशन को जो है आप लोग अच्छे से जानते रहिए। ये मेरा <laughs> माला फंस रहा है, कोई बात नहीं, ठीक है ना। तो ये सरदार सरोवर नर्मदा पर, इसका आंसर क्या होगा फिर? आंसर बताइए इसका। इसका आंसर हो जाएगा तिलैया बांध कोनार नदी पर न होके बराकर रिवर पर है, तो यह इसका गलत मैच है, तो बी आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए इक्यावन नंबर क्वेश्चन देखिए, सूची एक के पदों को सूची दो के पदों के साथ सुमेलित करना है और बताना है कि कौन सा जो है आपका कूट जो है सही होगा। तो इस आंसर का जवाब दीजिए, मतलब इस क्वेश्चन का जवाब दीजिए। देखिए बेतवा नदी दिया है, महानदी दिया है, चंबल और तापी। यहाँ पर कुछ बांध दिए, हीराकुंड, माता टीला, काकरापारा और गांधी सागर। तो गांधी सागर आपने बोला चंबल पर है, महानदी पर आपने बोला हीराकुंड है, बेतवा पर बोला आपने माता टीला है, काकरपारा कहाँ पर हो जाएगा? तापी पर। तो इक्कीस तिरालीस, इक्कीस तिरालीस देख लीजिए। हमेशा इस तरह के क्वेश्चन को ये नंबर आगे लिख कर करिए, अदरवाइज अति उत्साह में यह क्वेश्चन गलत हो जाता है। और मेरी समझ से यह चैप्टर यदि आप क्वेश्चन आंसर ही कर लेते हैं तो यहीं से इस चैप्टर में आपको क्लियरिटी आ जाएगी, क्वेश्चंस आपके फिर दिक्कत नहीं होगी।
यह क्वेश्चन देखिए बावन नंबर का, 352, एक अनुच्छेद भी होता है तीन सौ बावन। सूची एक और सूची दो से सुमेलित कीजिए तथा नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन कीजिए। नदी घाटी परियोजना और नदी बांध है तिलैया बांध, पंचेत हिल बांध, राणा प्रताप सागर बांध, माता टीला बांध। यह क्वेश्चन आप लोग कर लेंगे। देखिए माता टीला आप उत्तर प्रदेश के हैं तो आपको याद होना चाहिए कि बेतवा पर है। महाराणा प्रताप सागर हम लोगों ने बात की थी कि चंबल में है। तिलैया बांध आपका, अच्छा देखिए जरा इससे दो से हो जा रहा है क्या, दो चार, दो चार, दो चार से ही हो जा रहा है, लेकिन फिर भी अब देखिए महाराणा, फिर आपका ये तिलैया हम लोगों ने बराकर पे बात की थी। पंचेत, पंचेत हिल बांध जो है आपका दामोदर पर है। तो ये इकतीस, इकतीस चौबीस, इकतीस चौबीस देख लीजिए आंसर, इकतीस चौबीस ए आंसर सही है, ठीक है। तो ये आपका बावन नंबर क्वेश्चन हो गया। कोई डाउट? यह क्वेश्चन देखिए, इस क्वेश्चन का जवाब दीजिए। नदी घाटी परियोजना और नदी, तो रट गया, मुझे भी रट गया जो है ये क्वेश्चन देखते देखते। <laughs> अच्छा, मैं कभी क्वेश्चन नहीं करता था जब मैं तैयारी करता था, मेरा प्री कभी नहीं रुकता था, लेकिन इस तरह से मैं बड़ा, मुझे मतलब बोझिल लगता था क्वेश्चन करना, लेकिन यह समझ में आ रहा है क्वेश्चन करना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। फ्री में नंबर आपको एग्जाम में, एग्जाम में समझ में आता है। आप पढ़ लीजिए, किताब से याद कर लीजिए, अलग बात है कि आपके क्वेश्चन गलत ना हो, लेकिन जब आप क्वेश्चंस करते हैं तो उसके माध्यम से जो आपकी प्रिपरेशन होती है वो बहुत ही जो है अनजाने में बहुत कुछ आप लाभ ले जाते हैं। देखिए नदी घाटी परियोजना सूची, नदी रिहंद, नागार्जुन सागर, पोचमपाद, माता टीला। रिहंद को आप जानते हैं रिहंद नदी पर होगी, नागार्जुन सागर आप जानते हैं कृष्णा पर होगी। तीन चार, इतने से ही आपका आंसर हो गया, खत्म बात, तीन चार। टाइम भी बेस्ट देखिए, अब इसमें आप टाइम बचा लिए, यदि आपने ये दो आपको क्लियर है कि तीन चार यहाँ मिल रहा है तो आगे क्या ही टाइम वेस्ट करना। तीन चार, वैसे पोचमपाद जो है गोदावरी पर है और माता टीला आपकी बेतवा पर है, तो चौंतीस तेरह, चौंतीस ते, चौंतीस बारह, सॉरी दो पर, तो चौंतीस बारह, तो ये आपका डी ऑप्शन हो जाएगा। क्लियर है ये? किसी को कोई डाउट? बहुत होशियार। अति विवादित ब-, बभली प्रोजेक्ट निम्नलिखित में से किस राज्य में है? ये जो बभली प्रोजेक्ट है यह जो है विवादित प्रोजेक्ट है, तो पूछ रहा है किस राज्य में यह रहा है, तो इसका आंसर है आपका महाराष्ट्र।
यह बभली प्रोजेक्ट जो है कहाँ पर है? महाराष्ट्र में है, ठीक है। ये जो है आपका बभली प्रोजेक्ट जो है बेसिकली गोदावरी नदी पर है। गोदावरी नदी जब महाराष्ट्र वाले रीजन में वहां पर बनाया जा रहा है तो उससे जो है तेलंगाना और आंध्र प्रदेश में पानी की क्या होगी? क्या मनीष जी, क्या नो? सी। जैसे भी कोई जवाब दीजिए तो क्या करिए, एक चीज करिए कि क्वेश्चन नंबर ये जैसे तीन सौ चौवन है तो बड़ा नंबर हो गया तो आप केवल 54 लिख दीजिए, 54 का सी या इसके पहले वाला जो क्वेश्चन था जो भी था तो वो, तो ये बब, बभली प्रोजेक्ट जो है आपका गोदावरी पर है और कहाँ पर है? महाराष्ट्र में है। और यहाँ पर जो है ये एक, एक प्रोजेक्ट था पोचमपाद, तो यह जो है कहाँ पर है? गोदावरी में है, गोदावरी पर यह भी है, लेकिन यह कहाँ पर है? यह जो है आपका तेलंगाना आंध्र प्रदेश रीजन में। तो ये बभली प्रोजेक्ट बनने से ये पोचमपाद जो परियोजना है उसके लिए पानी की कमी हो सकती है, इस बात को लेकर जो है तेलंगाना आदि जो है विरोध कर रहे हैं। तो बेसिकली ये बभली प्रोजेक्ट जो है कब कहाँ का है? महाराष्ट्र में है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सूची एक और सूची दो को सुमेलित करना है। यह क्वेश्चन तो आप सभी लोगों को बता देना चाहिए, इस क्वेश्चन का आंसर सभी लोग बता दें तो बेहतर होगा। देखिए जब आप लोग जवाब देते हैं ना, जब आप लोगों का जवाब आता है तो फिर उसी के हिसाब से एक्सप्लेनेशन आता है। बांध है माने कि जल विद्युत परियोजना है आपकी, और इधर जो है किस नदी पर है, तो देखिए तवा तवा नदी पर होगा, उकाई तापी पर है, गांधी सागर चंबल पर है। तो ये देखिए बी का वन है, बी का वन देखिए, बी का वन एक ही है केवल, देख लीजिए बी का वन एक है, ठीक। ये तवा चार तो आपका मैच ही है, ये तीन भी मैच है, है ना। दुलहस्ती कहाँ पर बची आपकी? चिनाब बची। तो तेईस इक्कीस इक्कीस चौंतीस, इक्कीस चौंतीस, जबकि इसका आंसर किससे सही हो रहा था? पचपन का ए। नहीं नहीं मनीष जी, देखिए ये दुल, देखिए दुलहस्ती जो है, पहली तो ये याद कर लीजिए कि दुलहस्ती जो है जम्मू कश्मीर में है, तो जम्मू कश्मीर में नदी कौन सी बहती है? चिनाब बहती है, तो वहीं से ये हो जाएगा। गांधी सागर, जवाहर सागर और महाराणा प्रताप, ये तीन सा, तीन डैम जो है, तीन डैम कहाँ पर हैं? ये तीन डैम जो है आपके चंबल नदी पर है। तो कुल मिला के इसका आंसर डी हो जाएगा।
मलम, मलमपुझा बांध किस नदी पर है? तो अब देखिए, अब ये क्वेश्चन तो फर्जी में पूछ लिया था, अब इसका आंसर तब मजा आता है कि मलमपूजा बांध जो है मलमपूजा नदी पर नहीं होता, तब ये बात जो है क्या थी, हाँ अब एकदम सही आपने बताया है। तो मलमपूजा बांध जो है मलमपूजा नदी केरल पर अवस्थित होगा। 57 नंबर बताइए, 357 सिंगरौली लघु जल विद्युत परियोजना अवस्थित है मध्य प्रदेश, बिहार, छत्तीसगढ़, उत्तर प्रदेश। यह क्वेश्चन का जवाब दीजिए। देखिए जो सिंगरौली जल विद्युत परियोजना है यह जो है आपका सिंग उत्तर प्रदेश के जो है कहाँ पर, सोनभद्र डिस्ट्रिक्ट में सिंगरौली लघु जल विद्युत परियोजना पड़ती है आपकी। यह याद कर लीजिए, ये बहुत लोग एमपी लगा के चले आएंगे तो एमपी में नहीं है बल्कि आपकी यूपी में है, ठीक है। चेरुथानी बांध, यह देखिए क्वेश्चन आ गया। चेरुथानी बांध किस नदी पर अवस्थित है? देखिए अब कुछ क्वेश्चन तो आ ही जाएंगे, मान लीजिए, हाँ संतावन का ए, संतावन का ए जो है आपने बताया, डी है, डी है मनीष जी। चेरुथानी बांध। अब यह जरूरी नहीं है कि जब आप पेपर जाएं इस तरह का क्वेश्चन आप पढ़ के जाएं, ये बहुत विशद अध्ययन जब आप करके जाएंगे तो फिर सही हो जाएगा। फिलहाल चेरुथानी बांध जो है पेरियार नदी पर है, ठीक है। चेरुथानी बांध कहाँ पर है? पेरियार नदी केरल में, ठीक, केरल में है, केरल की पेरियार नदी पर चेर, चेरुथानी बांध है। कोल डैम परियोजना ने कोल बांध परियोजना, कोल बांध परियोजना का निर्माण भारत में निम्नलिखित में से किस नदी पर हुआ है? कृष्णा, सतलज, गोदावरी, नर्मदा। ये अच्छा क्वेश्चन था। कोल डैम परियोजना जो है, कोलडम परियोजना या कोल डैम परियोजना, ठीक है। यह क्वेश्चन देखिए, कोई बात नहीं मनीष जी, गलत हो रहा है, बहुत अच्छी बात है, गलत होना अच्छी निशानी होती है, <laughs> ठीक है ना। गलत होने से परेशान नहीं, डिलीट क्यों करना मैसेज, ठीक। गलत होगा तभी तो आप एग्जाम में सही करेंगे। देखिए कोल डैम परियोजना जो है किस नदी पर है यह बताइए आप। यह जो है आपकी सतलज नदी पर कोल डैम परियोजना सतलज नदी हिमाचल प्रदेश पर है, ठीक है। कृष्णा, गोदावरी, नर्मदा इन पर नहीं है। 59 का, 59 का सी।
तुक्का मार रहे हैं क्या मनीष जी? <laughs> तुक्का मत लगाइए, ठीक है। हिमाचल प्रदेश में है। अब यह करंट अफेयर्स का क्वेश्चन था। भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा हाल में ही भूटान में निम्न जल विद्युत परियोजनाओं का उद्घाटन किया गया। तो ये जो है, जो हाल फिलहाल में किया गया था, मांग देछू जल विद्युत परियोजना का मोदी जी ने उद्घाटन किया था, ठीक। तो इसका आंसर डी है। यह करंट का क्वेश्चन है, ठीक है। 2019 में इसका उद्घाटन किया गया था, ठीक। तो ठीक है, अब अब हमारा आ जाता है चैप्टर कृषि एवं हरित क्रांति। मूलतः इस चैप्टर को कराना था, लेकिन 10 क्वेश्चन आपके कल के छूटे रह गए थे तो उनको हम लोग कवर किए हैं। अब ये देखिए, भारतीय कृषि का इतिहास किसने लिखा। अब इस क्वेश्चन का जवाब जो है <laughs> जरूरी नहीं है कि आप जब एग्जाम में जाएं तो यह पता हो। इस तरह के क्वेश्चन के लिए आप जो है, जैसे देखिए, जब इस तरह के क्वेश्चन क्या होता है, ये रिपीट होते हैं। इस तरह के क्वेश्चंस, इस तरह के प्रश्नों की हैबिट होती है रिपीटिशन की। क्यों? क्योंकि ये अलग टाइप के होते हैं। इस तरह के क्वेश्चन आपको जो है छोड़ के जाना ही नहीं है। तो इसके भारतीय कृषि का इतिहास नामक पुस्तक किसने लिखा है? तो M S Swaminathan, S Ayyappan, K B Thomas, M S Randhawa. तो इस क्वेश्चन का जो आंसर है याद कर लीजिए, एम एस रंधावा साहब ने भारतीय कृषि का इतिहास लिखा है। यह इंपॉर्टेंट है, यह क्वेश्चन कभी भी रिपीट हो सकता है। इसमें आप जो है इकसठ का ए, इकसठ का ए नहीं, देखिए यह क्वेश्चन स्वामीनाथन बहुत लोग लगा कर आएंगे, लेकिन स्वामीनाथन इसका आंसर नहीं है, बल्कि इसका आंसर क्या है, एम एस रंधावा, ठीक है। भारत में एग्रो इकोलॉजिकल जोन यानी कि कृषि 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 पारिस्थितिकी क्षेत्र या आ, मंडल जो भी कह लीजिए, हाँ क्षेत्र में कुल संख्या, मतलब भारत में कितने एग्रो इकोलॉजिकल जोन हैं, यह क्वेश्चन आप एकदम रट लीजिए। Agro ecological zone, climatic zone, कृषि जलवायु प्रदेश। तो कृषि जलवायु प्रदेश जो है आपके कितने हैं, एग्रो क्लाइमेटिक रीजन, कृषि जलवायु, कृषि जलवायु प्रदेश, इसकी संख्या क्या है, यह है पंद्रह। भारत में पंद्रह कृषि जलवायु प्रदेश हैं और कृषि पारिस्थितिकी क्षेत्र जो है इनकी संख्या जो है बीस है। एग्रो इकोलॉजिकल जोन बीस है और एग्रो क्लाइमेटिक जोन जो है पंद्रह है। तो आंसर हो जाएगा, दो क्वेश्चन हो गए आपके बेसिकली, तो इसका आंसर लगा लीजिए डी, डी फॉर दिल्ली।
पी सेन गुप्ता और जी सदायुस्क सदास्युक ने भारत को कितने लघु कृषि प्रदेशों में बांटा था? अब ये जीएस का क्वेश्चन थोड़ी नहीं है कि जीएस के बच्चे इस क्वेश्चन का जवाब दें, है ना। तो ये डराने के लिए क्वेश्चन होता है, इस, इस तरह क्वेश्चन से घबराना नहीं है। और यह क्वेश्चन, यह भी इसकी टेंडेंसी है कि यह क्वेश्चन रिपीट हो जाए आपका। तो यह इन्होंने जो है पी सेन गुप्ता मैडम ने और जी सदाशिवक ने जो है यह जो कृषि प्रादेशिकरण किया था, तो लघु भारत को जो है साठ लघु कृषि प्रादेशिक क्षेत्रों में बांटा था। फैक्चुअल है, कुछ नहीं कर सकते हैं। मनीष जी बासठ में पंद्रह जो है ये कृषि जलवायु प्रदेश है, देखिए, ठीक है ना। क्या इतना डिले रिस्पॉन्स है क्या, मतलब चीजें जो चल रही हैं? यह क्वेश्चन हो गया। नेक्स्ट देखिए, ये सिक्सटी फोर्थ, इसको देखिए, इस क्वेश्चन का जवाब दीजिए कोई देना चाहे तो। भारत की शुष्क पेटी की अर्थव्यवस्था प्रधानतः कृषि आधारित है। बहुत अच्छी बात है। इसमें द्वितीय हरित क्रांति के लिए बहुत क्षमता है। देखिए, यह कहने का मतलब है कि भारत का यदि आप भूगोल पढ़े हैं तो भारत में देखेंगे तो जितना ये प्रायद्वीपीय भारत वाला रीजन है, ठीक, यह वाला जो रीजन है पूरा आपका, यह जो है, ये सब जो है शुष्क कृषि के अंतर्गत आता है। प्रायद्वीपीय शुष्क कृषि के मतलब कि यहाँ पर सिंचाई, मतलब मूलतः जो है शुष्क पेटी का मतलब हो गया कि मूलतः वर्षा की पेटी, वर्षा पर निर्भर है एग्रीकल्चर, ये शुष्क पेटी की, यहीं पर जो है शुष्क कृषि की जाती है और यह जो है मूलतः जो है कृषि आधारित है। तो बेसिकली शुष्क पेटी वाला जो रीजन है जहाँ पर शुष्क कृषि जो है की जा सकती है, तो वर्षा पर आधारित सिंचाई आदि की व्यवस्था नहीं, तो सही बात है, प्रधानतः कृषि पर आधारित है। और द्वितीय हरित क्रांति, प्रथम हरित क्रांति में क्या हुआ था, केवल आपका जो है धान और गेहूं इसको जो है फोकस किया गया था। द्वितीय हरित क्रांति में अन्य फसलें जैसे अरहर हो गया, चना हो गया, मटर हो गया, इस तरह की जो फसलें हैं उनको भी फोकस किया गया है। तो वह जो है शुष्क कृषि वाले क्षेत्र में जो है इनकी उपज अच्छी उगाई जा सकती, संभावना अच्छी है। तो कहने का मतलब यह है कि यह जो क्षेत्र है ये दोनों बातें जो है क्या है, सही हैं, लेकिन यह बात जो है इसलिए कृषि पर आधारित है, यह बात सही नहीं है। तो यह व्याख्या नहीं कर रहा है, कथन दोनों जो है क्या है, सही है। तो दोनों ए और दोनों सही हैं, आर ए की सही व्याख्या है, तो ये नहीं है, ए और आर दोनों सही हैं, व्याख्या सही नहीं है। ठीक है, तो बी आंसर इसका हो जाएगा। देश में प्रथम कृषि विश्वविद्यालय की स्थापना किस वर्ष हुई थी? यानी कि भारत में पहला कृषि विश्वविद्यालय कब बना था? यह भी क्वेश्चन आपका इंफॉर्मेटिव है, फैक्चुअल है, याद कर लीजिए, बार बार रिपीट होगा। ठीक, तो यह जो है आपका 1980 में, 1970 में, 1960 में, 1950 में। तो 1960 में जो है, जो अब जो है उत्तराखंड में है पंतनगर, तो पंतनगर में जो है प्रथम कृषि विश्वविद्यालय की स्थापना हुई थी तत्कालीन उत्तर प्रदेश में। ठीक है, 1960 में। पारंपरिक खेती के आधुनिक वैज्ञानिक कृषि में रूपांतरण में हरित क्रांति की तकनीक महत्वपूर्ण भूमिका रही है। मतलब कि जो पारंपरिक ढंग से खेती की जाती थी, मतलब बल, बैल और हल वगैरह से जो है खेती की जाती थी, उसकी जगह पर जो है वैज्ञानिक खेती अब की जाने लगी। उसमें जो है हरित क्रांति का की तकनीक का महत्वपूर्ण योगदान है। तो निश्चित रूप से हरित क्रांति जो है वह एक तरह से वैज्ञानिक कृषि का ही आधार है, जिसमें या मतलब कि जो है यंत्र जैसे ट्रैक्टर्स है ना, थ्रेसर, इन सब का यूज हुआ, एच वाई बी मतलब हाइब्रिड बीज का प्रयोग होने लगा, रासायनिक उर्वरक का प्रयोग होने लगा। ठीक, तो यह सब जो है बेसिकली क्या है, वैज्ञानिक खेती में एक तरह से रूपांतरण है। तो यह जो है आप कह सकते हैं कि यह कथन सही है। इसमें सामाजिक एवं पर्यावरणीय लागत सम्मिलित नहीं होती। किसमें? यानी कि हरित क्रांति में, हरित क्रांति में या आधुनिक खेती में। ठीक, तो यह बात सही है। हरित क्रांति का जो है साइड इफेक्ट ही यही है कि इसमें जो मान लीजिए खूब उर्वरक का प्रयोग कर रहे हैं, इस तरह का जो यूज हो रहा है, तो उसकी वजह से जो क्या होगा, पर्यावरण को नुकसान होगा। सामाजिक क्षति क्या होगी, इसकी लागत क्या होगी कि जैसे मान लीजिए कि अमीर अमीर हो, मतलब जिन किसानों के पास जमीन अधिक है उनको लाभ मिलेगा, छोटे किसान को नहीं मिलेगा। जिस क्षेत्र में हरित क्रांति होगी उस क्षेत्र को लाभ मिलेगा, जिस क्षेत्र में यह व्यवस्था नहीं लागू हो पाई तो वह खेत पीछे रह, मतलब वह क्षेत्र पीछे रह जाएगा। तो कुल मिला के इससे सामाजिक और पर्यावरणीय जो है क्षति पहुंच, पहुंची है या डिस्पैरिटी आई है, तो यह बात भी जो है सही है, लेकिन इसकी व्याख्या नहीं है। तो दोनों कथन सही है लेकिन व्याख्या नहीं है। क्लियर है यह? नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारतीय कृषि में निम्न उत्पादकता का कारण है। आसान क्वेश्चन है। आवश्यकता से अधिक लोगों का कृषि कार्यों में लगा रहना, जोत का आकार छोटा होना, उत्पादन की पिछड़ी तकनीक, उपर्युक्त सभी। इसका आंसर तो बता ही देंगे सब लोग। देखिए इस तरह के क्वेश्चंस जो है थोड़ा सा आपके फंडामेंटल्स होते हैं। अब जिसको एकदम से कृषि के बारे में कुछ नहीं पता है, ये आप ये इस क्वेश्चन का संबंध तैयारी करने और न करने से नहीं है, बल्कि आपकी सामान्य जागरूकता से संबंधित यह क्वेश्चन है। आप भारतीय अर्थव्यवस्था में थोड़ा बहुत उद्योग के बारे में जानते हैं, कृषि के बारे में जानते हैं, सर्विस सेक्टर के बारे में जानते हैं, तो यह आप क्वेश्चन लगा ले जाएंगे। तो भाई ये माना जाता है कि जो ग्रामीण क्षेत्र है वहीं पर कृषि होती है, तो खेत पता चला कि एक बीघा दो बीघा है और उसमें पूरा जो है दस पाँच छः सदस्य पूरे सभी लोग उसी खेत में काम कर रहे हैं, जबकि उस खेत, खेत में काम कितना एक आदमी सफिशियंट था उतना कृषि कार्य के लिए। तो यह जो है यह बात भारतीय कृषि में पाई जाती है, देखा जाता है। जोत का आकार छोटा है, यह भी बात सही है। जो ऑपरेशनल लैंड होल्डिंग है उसका आकार क्या है भारत में छोटा है, मतलब कि एक हेक्टेयर से कम जो है, माने कि मार्जिनल लैंड जो है, सीमांत क्षेत्र जो है वह उसकी संख्या जो है बहुत ज़्यादा है। तो कह सकते हैं जोत का आकार छोटा है, इसलिए भी जो है आप आधुनिक तकनीकों का प्रयोग नहीं पर कर पाते हैं। उत्पादन की पिछड़ी तकनीक, चूंकि भारत पिछड़ मतलब जो है क्या है, एक जो है विकासशील देश है, अभी उतना पैसा नहीं है कि उत्पादन के लिए जो है बहुत सारी मतलब जो है टेक्नोलॉजी जो भी होती है उनका यूज किया जा सके, तो यह बात भी सही है। तो उपर्युक्त में से सभी कथन जो है आपके सही है। निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय कृषि की निम्न निम्न उत्पादकता का कारण नहीं है? अब देखिए कारण नहीं है पूछा है, ठीक है, तो जनसंख्या का दबाव अधिक है तो उत्पादकता कारण हो सकता है। प्रच्छन्न बेरोजगारी है, मतलब कि काम एक लोगों का लगे चार लोग हैं, तो प्रच्छन्न मतलब स्यूडो बेरोजगारी है। सहकारी कृषि, सहकारी कृषि का मतलब होता है मान लीजिए एक आदमी की होल्डिंग है, दो तीन चार, इस तरह से छोटे छोटे खेत हैं, सभी ने मिला के आपस में सब लोग मिल गए और आपस में मिल के जो है खेती कर रहे हैं, तो यह जो है M S Dhoni ji match <laughs> रिटायरमेंट के बाद पढ़ाई कर रहे हैं, गुड। देखिए ये नंबर जरूर धोनी जी लिख दीजिए आप, जैसे डी डी लिखे हैं ना, तो ये किसका डी लिखे हैं ये जरूर बता दें आप, किस नंबर के। जैसे 368 है तो केवल 68 बता के आप बता सकते हैं। तो आई होप आप पिछले क्वेश्चन का बता रहे थे, आपका आंसर सही है। तो यह जो है, तो यह जो सहकारी खेती है, कृषि है, यह जो है निम्न उत्पादकता का कारण नहीं है, बल्कि भारत में जो है जोतों का जो आकार छोटा है, हाँ वेरी गुड धोनी जी, तो जोतों का आकार जो छोटा है या लोगों के पास इतना पैसा नहीं है कि वो इनपुट्स मतलब खेती में लगा सकें, तो इसके लिए एक कॉन्सेप्ट होता है सहकारी खेती का, कि सब लोग मिलकर जो है आपस में खेती करें, ठीक है। तो यह जो है इसका क्या हो जाएगा, सहकारी खेती जो है कारण नहीं है। भारत में संकार्य यानी चालू जोतों का सबसे बड़ा औसत आकार है। यह क्वेश्चन जो है, यह क्वेश्चन जो है गलत करने की संभावना सर्वाधिक है, ठीक। जब आप पढ़ेंगे इसको, यानी कि ऑपरेशनल लैंड होल्डिंग जो है सबसे ज़्यादा राजस्थान में है कि एमपी में है कि गुजरात में है कि पंजाब में है, का आकार कहाँ पर सबसे बड़ा है, तो आप ये जान लीजिए कि सबसे बड़ा आकार तो नागालैंड में है। नागालैंड में 4.5 से मोर देन 4.5 है, ठीक, नागालैंड में सबसे बड़ा है। अब दिए गए विकल्पों में जो है पंजाब जो है दूसरे नंबर पर है, ठीक, 3 पॉइंट समथिंग है। राजस्थान जो है आपका 2.7 के आसपास है, तो इसमें आंसर है आपका पंजाब। यह नागालैंड वाला क्वेश्चन आपसे कभी भी पूछा जा सकता है, ठीक है, याद कर लीजिए यह क्वेश्चन। भारत में कृषि को समझा जाता है एक उद्योग, एक व्यापार, एक व्यवसाय, जीविकोपार्जन का साधन। ये भी बताना पड़ेगा। जीविकोपार्जन का साधन समझा जाता है, ना व्यवसाय, ना व्यापार, ना उद्योग। यह फिर जो है आपका जो है क्या है, एक तरह से जो आंकड़ा बेस्ड क्वेश्चन है, जो कि जो है समय समय पर ये बदलता रहता है। तो लिखा है भारत में रासायनिक उर्वरकों के दो बड़े उपभोक्ता हैं, आंध्र प्रदेश महाराष्ट्र, पंजाब हरियाणा, पंजाब उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश आंध्र प्रदेश। यह क्वेश्चन का आंसर आपका बदलता रहेगा समय के साथ।
जैसे जो वर्तमान जो वर्तमान क्रम है, जो वर्तमान में ये रासायनिक उर्वरक के उपभोक्ता हैं दो बड़े, वह जो है आपके उत्तर प्रदेश और महाराष्ट्र हैं, यूपी एंड महाराष्ट्र हैं इसमें, ठीक। इस समय यदि ये क्वेश्चन आता है, लेकिन जिस समय यह पूछा गया था उस समय जो है उत्तर प्रदेश और आंध्र प्रदेश थे, ठीक। तो यह क्वेश्चन आप जो है गलत करने की आपकी संभावना ज़्यादा है। तो ये फिलहाल जो है ये जो है ना आर्थिक सर्वे, इकोनॉमी सर्वे आता है घटना चक्र का, ठीक, आर्थिक समीक्षा करके, तो उसमें इस तरह के आंकड़े दिए रहते हैं, तो वह बुक आपको पढ़ना बहुत ज़रूरी है। चार पांच क्वेश्चन आपके उससे सही हो जाते हैं। तो इकोनॉमिक सर्वे घटना चक्र आप जरूर पढ़ के जाइए, ठीक है। उनमें ये सब चीज़ें आपको दी रहती हैं, किसमें जो है फल के उत्पादन, मसाले के उत्पादन, विश्व के लेवल पर अलग अलग फसलों के उत्पादन, खनिज खनिज वगैरह के बारे में, पेट्रोलियम आदि के बारे में अलग अलग देशों में उत्पादन। तो यह क्वेश्चन आपके दो तीन क्वेश्चन आपके एग्जाम में रहते हैं, तो उसको करके जाना है। मतलब क्वेश्चन आए चाहे ना आए, यह आपका कर्म है कि उसको करके जाना है। निम्नलिखित हरी खाद वाली फसलों में किसमें जो है नाइट्रोजन की मात्रा सर्वाधिक पाई जाती है? नाइट्रोजन की मात्रा सर्वाधिक पाई जाती है किसमें? ढेंचा में, सनई में, बोड़ा में, ग्वार में। यह क्वेश्चन देखिए 72 नंबर क्वेश्चन, 372। तो देखिए बोड़ा यानी लोबिया में जो है नाइट्रोजन की मात्रा सर्वाधिक पाई जाती है। लगभग जो है आपका यह जो है 0.49, 0.49% जो है नाइट्रोजन की मात्रा पाई जाती है। तो यह जो है आंसर इसका बोड़ा है, याद कर लीजिए, यह क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है। ये सभी हरी खादें हैं, ढेंचा, सनई, बोड़ा, ग्वार, ये सभी हरी खादें, अ, मतलब जो है हरी खाद वाली फसलें हैं जिनका यूज किया जाता है, तो हैं सभी, लेकिन बोड़ा में नाइट्रोजन सर्वाधिक पाया जाता है। संतुलित उर्वरक का प्रयोग किए जाते हैं उत्पादन बढ़ाने के लिए, खाद्य की गुणवत्ता उन्नत करने के लिए, भूमि की उत्पादकता बनाए रखने के लिए, यह सभी। तो I hope इसका आंसर आपको सबको पता होगा, इसमें कोई डाउट वाली बात नहीं, यह सभी हो जाएगा।
दक्षिण भारत में उच्च कृषि उत्पादकता का क्षेत्र पाया जाता है। देखिए दक्षिण भारत वाला जो रीजन है, दक्षिण भारत में केरल, तमिलनाडु, तेलंगाना, विदर्भ, तो ये जो ये वाला जो कोस्टल एरिया है, ये कोस्टल एरिया जो है उच्च उत्पादकता का क्षेत्र है। तो अब इस कोस्टल एरिया में आप देखेंगे तो यह तमिलनाडु कावेरी डेल्टा वाला जो रीजन है, यह वाला जो रीजन है, तो यह आ जाएगा। तो आप कह सकते हैं तमिलनाडु तट जो है दक्षिण भारत में उच्च उत्पादकता का, जैसे आंध्र प्रदेश का कोस्ट भी जो है गोदावरी डेल्टा, यह भी उच्च उत्पादकता का क्षेत्र है, ठीक है ना। तो यह तमिलनाडु कोस्ट हो जाएगा, तो इसका आंसर ठीक है, इसमें कोई डाउट वाली बात नहीं है। पुनर्भरण योग्य भौम जल संसाधन में सबसे संपन्न राज्य है, तो यानी कि भौम जल में तो आप ऐसे इसको आ, मतलब थोड़ा सा जो है, हाँ गुड मॉर्निंग आद्या जी, हाँ यह क्वेश्चन देखिए, आप जो जब भी आप लोग नंबर जरूर लिखें, 375 है तो ऐसे लिखें 75 का ए या बी या सी जो भी लिख रहे हैं आंसर, तब मैं समझ पाऊंगा, क्योंकि तुरंत आप और हम थोड़ा सा आगे पीछे हैं, एक मिनट की दूरी पर हैं, ठीक है ना। आपके पास मैं एक मिनट आगे हूँ, आप लोग एक मिनट पीछे हैं, तो इसलिए जब तक आप लोग आंसर देते हैं मैं आगे निकल चुका होता हूँ, ठीक। तो यह जो है पुनर्भरण जल संसाधन में, तो ऐसे देखिए कि नलकूप से सिंचाई सबसे ज्यादा किस राज्य में होती है? नलकूप से सिंचाई यानी ट्यूबवेल से सिंचाई सबसे ज्यादा उत्तर प्रदेश में होती है। तो इसको आप तुक्का लगा सकते थे कि उत्तर प्रदेश में जो है आपका भौम जल संसाधन सबसे संपन्न राज्य जो है आपका कौन सा है? उत्तर प्रदेश। तो इसका आंसर है सी। आद्या जी यदि इसका एमपी बता रही हैं तो एमपी नहीं है बल्कि उत्तर प्रदेश है। यह देखिए इस तरह के क्वेश्चन क्या होते हैं, जब कभी उस ईयर में, जिस ईयर में आप एग्जाम दे रहे होते हैं उस समय यदि कोई रिपोर्ट वगैरह इस तरह की आती है कोई, तब जो है इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो फिलहाल यह जो है उत्तर प्रदेश जो रिपोर्ट आई थी उसके हिसाब से उत्तर प्रदेश था। 376, तो 76 नंबर क्वेश्चन का आंसर बताइए। निम्नलिखित राज्यों में से कौन भारत में ठेकेदारी कृषि यानी कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग का जो है लागू करने में अग्रणी राज्य रहा है? कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग, हाँ अब एकदम सही याद है। इसी तरह से जो है, इसी तरह से आंसर दीजिए, ठीक है। यह बताइए, हरियाणा, पंजाब, तमिलनाडु, उत्तर प्रदेश। तो कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग जो है सबसे लागू करने में जो अग्रणी राज्य रहा है यह आपका रहा है पंजाब, ठीक है। पंजाब में जो है कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग आपकी।
हरित खेती, हरित खेती में सन्निहित है, माने कि ग्रीन मतलब जो है फार्मिंग में क्या मतलब सन्निहित है, क्या शामिल है, ठीक, इसका आपको आंसर बताना है। जैविक खेती और बागवानी पर जोर, बागवानी और पुष्प कृषि पर ध्यान। अब देखिए जैविक खेती तो ठीक है, जैविक खेती में आप जो है फर्टिलाइजर वगैरह का यूज नहीं करते हैं तो आप कह सकते हैं कि इसमें जो है आ जाएगा, लेकिन बागवानी, बागवानी में जरूरी थोड़ी नहीं कि आप बागवानी कर रहे हैं तो जो है फर्टिलाइजर वगैरह का यूज नहीं करेंगे, ठीक है, हाँ एकदम सही। तो यह यहाँ से डाउटफुल हो गया। फिर बागवानी और पुष्प कृषि पर ध्यान केंद्रित करते समय कीटनाशकों और रासायनिक उर्वरकों से बचाव, तो यह जो है यह एक बार जो है थोड़ा सा संभावना बन रही है। दूसरा है समेकित कीट प्रबंधन, यानी कीट प्रबंधन किया जाए, समेकित पोषक पदार्थ आपूर्ति एवं समेकित प्राकृतिक संसाधन प्रबंधन। तो कहने का मतलब यह भी थोड़ा थोड़ा लग रहा था कीटनाशक और रासायनिक उर्वरक का से बचाव किया जाए, है ना। लेकिन यदि यह वाला ऑप्शन देखें, एक और देख लीजिए, खाद्य फसलों, बागवानी और पुष्प कृषि पर जोर, तो यह तो एक क्लियरली आउटडेट मतलब वो हो गया, रिजेक्ट हो गया, यह भी यह भी रिजेक्ट हो गया। अब बचा आपका बी और सी, बी और सी में जो है संघर्ष है, ठीक, कि यहाँ पर रासायनिक उर्वरकों से बचाव और यह करा समेकित कीट प्रबंधन, और समेकित मतलब इंटीग्रेटेड, मतलब कि सब जो है मिला जुला के बैलेंस करने का प्रयास कर रहा है, कीट प्रबंधन का, पोषक पदार्थ से मतलब रसायन का हो गया, और समेकित प्राकृतिक संसाधन का प्रबंधन। जब यह आप देखेंगे इन दोनों में, इन दोनों ऑप्शन में देखेंगे तो सी ऑप्शन जो है ज्यादा आपको बेहतर नजर आएगा, सी ऑप्शन ज्यादा समग्र है, तो इसलिए इसका आंसर जो है सी होगा। कि सब कुछ आप जो है मतलब संसाधन का भी प्रबंधन कर रहे हैं, पोषक पदार्थ का भी प्रबंधन कर रहे हैं और कीट प्रबंधन भी कर रहे हैं, तो यह सब जो मिला के आ जाएगा आपका 77 का सी आंसर। एग मार्क है, एग मार्क है अंडा उत्पादन के एक सहकारी समिति, कृषकों की एक सहकारी समिति, अंडों की एक विनियमित मंडी, गुणवत्ता गारंटी की मोहर। तो एग मार्क जो है आपकी क्या है, अंडों, अंडा उत्पादन हेतु <laughs> गुणवत्ता की गारंटी की एक मोहर है। मतलब कह सकते हैं कि जो कृषि उत्पादन होते हैं, कृषि उत्पाद होते हैं, वह गुणवत्तापूर्ण है, उसके लिए यानी कि ग्रेडिंग जो की जाती है वह जो है एगमार्क, एक जो है एगमार्क उसके लिए लगाया जाता है, तो वह जो है आपकी गुणवत्ता मार्किंग है। ये क्वेश्चन आप याद कर लीजिए, क्वेश्चन कभी भी रिपीट हो सकता है।
379 बताइए तो, 379 नंबर का क्वेश्चन, हरित क्रांति नई कृषि व्यूह रचना का परिणाम थी। अच्छा जी, जो 20वीं सदी में प्रारंभ की गई थी। 20वीं सदी का मतलब 1900 समथिंग 19, जो मतलब 20वीं सदी 1920, 1930, 1950, 1970, ठीक, किस दशक में की गई थी? जैसे मान लीजिए कोई, जैसे 1950 के बाद इक्यावन से लेके 60 तक का जो है, 1960 तक का यह बीच का जो समय है, तो देखिए ये पांच, ये जो है आपका ये सिक्स डिकेड है, छठा दशक है। इसी तरह से 60 से 70 के बीच में यह जो है सातवां दशक है, ठीक है। तो कहने का मतलब आपको किस समय में पता, तो आपको पता है कि जो है उन्नीस सौ छाछठ के आसपास जो है, छाछठ सड़सठ में जो है आपकी हरित क्रांति घटित हुई थी इंडिया में, ठीक। तो अब यह जो छाछठ, तो अब ये देखिए क्या हो जाएगा, 60 से 70 के बीच में है, तो यह हो जाएगा सातवां दशक। क्लियर है। सदाबहार क्रांति, एवरग्रीन रिवॉल्यूशन भारत में कृषि उत्पादन बढ़ाने के लिए प्रयोग में लाई गई। नॉर्मन बोरलाग द्वारा, एम एस स्वामीनाथन द्वारा, राजकृष्णा द्वारा, आर के बी राव द्वारा। देखिए भारत में सदाबहार क्रांति के लिए जो है ये टर्म यूज किया था स्वामीनाथन ने किया था, जिसको द्वितीय हरित क्रांति के नाम से भी जाना जाता है, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है। नॉर्मन बोरलाग को जो है हरित क्रांति का जन्मदाता माना जाता है। यहाँ से क्वेश्चन आता है, अच्छा नॉर्मन बोरलाग को जो है 1970 में जो है आपका 1970 में क्या मिला था? नोबेल प्राइज मिला था। किस क्षेत्र में मिला था? किस क्षेत्र में जो है नॉर्मन बोरलाग को जो है नोबेल प्राइज मिला था? जैसे होता है ना साहित्य में, चिकित्सा में, शांति में, इस तरह से जो फील्ड है, तो किस क्षेत्र में मिला था आप लोग बताएं। तो आंसर इसका क्या है? स्वामीनाथन है। विश्व में हरित क्रांति के जनक हैं, ये तो मैंने अभी पहले ही बता दिया। PB Pal, GS Khush, M S Swaminathan, Norman E Borlaug. तो आंसर क्या हो जाएगा? इक्यासी, अस्सी का बी आपने एकदम सही बताया है। इक्यासी नंबर बताएं। इक्यासी नंबर हरित क्रांति के जनक जो है नॉर्मन बोरलाग हैं, ठीक, एम एस स्वामीनाथन है, खुश हैं, पॉल हैं। तो ये आप लोग जानते हैं कि नॉर्मन बोरलाग हैं, ठीक। हाँ, आद्या जी कृषि क्षेत्र में नोबेल प्राइज का कोई प्रावधान ही नहीं है, ठीक है। नोबेल प्राइज जो है आपका शांति के लिए मिलता है, साहित्य के लिए मिलता है, अर्थशास्त्र के लिए मिलता है, भौतिक, रसायन और चिकित्सा, ये इतनी ही फील्ड में जो है आपको नोबेल प्राइज मिलता है। अब नॉर्मन बोरलाग को मिला था, ठीक, नॉर्मन बोरलाग को मिला था, तो वह जो है किस चीज, किस पे मिला था? तो शांति, पीस, पीस के फील्ड में मिला था, शांति स्थापित करने के लिए मिला था। अच्छा ये बताइए नॉर्मन बोरलाग कहाँ के रहने वाले थे? ये मतलब इनका जन्म, ये नागरिक थे यूएसए के, ठीक है, नागरिक थे यूएसए के, और जो इन्होंने हरित क्रांति के जो प्रयोग किए थे वह किए थे मैक्सिको में, ठीक। मतलब एक होता है ना जन्म स्थान और एक होता है कर्म भूमि, तो कर्म भूमि इनकी मैक्सिको थी, जन्म स्थान इनका यूएसए था। 1970 में इनको जो है नोबेल प्राइज मिला था और वह जो है शांति के क्षेत्र में मिला था। इनको जो है भारत, भारत में जो है जो आपको पद्म पुरस्कार दिए जाते हैं, तो इनको पद्म विभूषण भी मिल चुका है नॉर्मन बोरलाग को जो है। हरित क्रांति संबंधित है मोटे अनाज के उत्पादन से, दलहन उत्पादन से, गेहूँ उत्पादन से, तिलहन उत्पादन से। तो हाँ, बहुत सही, बहुत सही, आप लोग सही जा रहे हैं। यह क्वेश्चन बताइए, हरित क्रांति जो है यह किससे संबंधित है? तो खाद्य मतलब कि यह जो है गेहूँ, मेनली गेहूँ से और प्लस चावल, व्हीट एंड राइस से इसका जो है ज्यादा संबंध था। तो यहाँ उपलब्ध ऑप्शन में गेहूँ दिया हुआ है, तो सी ऑप्शन हो जाएगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है। निम्नलिखित फसलों में से किसे हरित क्रांति का सर्वाधिक लाभ उत्पादन एवं उत्पादकता दोनों में हुआ? मतलब उत्पादन भी अधिक हुआ, उत्पादकता भी अधिक हुई। गेहूँ, चावल, मक्का, ज्वार। इस क्वेश्चन का आंसर बताइए। देखिए, यह आप जानते हैं हरित क्रांति को गेहूँ क्रांति के नाम से भी जाना जाता है। तो सबसे ज्यादा गेहूँ को लाभ हुआ था। गेहूँ की उत्पादकता उस वर्ष जो है बहुत ज्यादा बढ़ गई थी। हाँ एकदम सही, गेहूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए।
अब ये इस तरह के क्वेश्चन क्या होते हैं, खतरनाक होते हैं, भगवान भरोसे ये आप दावा नहीं कर सकते कि मैं, और ना ही तो इस तरह के क्वेश्चन के पीछे पड़ना चाहिए कि गेहूं का पूछ लिया कि जब हरित क्रांति के फलस्वरूप गेहूं के प्रति एकड़ उत्पादन का रिकॉर्ड अंक था। अब ये क्वेश्चन <coughs> इसके लिए आप कुछ नहीं कर सकते हैं, छोड़ सकते हैं एग्जाम में 1500, 2000, 2200, 22, 3000। तो यह जो है जो रिकॉर्ड किया गया था वह लगभग जो है कितना किया गया था, 2000 के आसपास किया गया था। जब हरित क्रांति का प्रयोग हुआ, यानी H Y B, H Y B seeds का प्रयोग हुआ, ट्रैक्टर्स यूज हुए, सिंचाई, रासायनिक उर्वरक, तो इससे जो है लगभग 3 से 4 गुना जो है कृषि उत्पादक, उत्पादकता जो है आपकी बढ़ गई थी, प्रोडक्टिविटी। तो यह रिकॉर्ड किया था 2000 किलोग्राम जो है एक एकड़ में जो है गेहूं का उत्पादन प्राप्त हुआ। आद्या जी इसमें देखिए, यह आप दावा नहीं कर सकते हैं कि मुझे पता है, मुझे याद है, ये एक आया हुआ क्वेश्चन है। अब इसको याद कर सकते हैं तो याद कर लीजिए, हो सकता है यदि रिपीट हो आपका क्वेश्चन तो आप जो है नहीं, 2000 है, 2000 इसका आंसर है, ठीक है। इस समय लगभग जो है इस वर्तमान में गेहूं का प्रति हेक्टेयर उत-, एकड़ उत्पादन जो है लगभग 3500 के आसपास हो गया है, 3500 केजी के आसपास है वर्तमान में, ठीक। जब हरित क्रांति के फलस्वरूप जो है यह 2000 के आसपास पाया गया था, ठीक है। सूची 1 और सूची 2 को सुमेलित करना है। ये क्रांतियां हैं जो खेती से संबंधित क्रांतियां हैं, इसमें तो आप लोग को महारत हासिल है, इसमें मुझे बताने की जरूरत नहीं है। खाद्य उत्पादन में उत्पादन में वृद्धि, दुग्ध उत्पादन, मत्स्य उत्पादन, उर्वरक, इनसे संबंधित क्रांतियां हरित, नीली, श्वेत और भूरी क्रांति। श्वेत क्रांति, व्हाइट रिवोल्यूशन जो है आप जानते हैं किससे है, दूध से है। खाद्य उत्पादन क्या है, हरित क्रांति है। मत्स्य उत्पादन क्या है, नीली क्रांति है। उर्वरक उत्पादन क्या है, भूरी क्रांति है। तो आंसर क्या हो जाएगा, 13 24, ठीक है। 13 24 देखिए तो कौन सा है, पहला ही ऑप्शन हो जाएगा। यह क्वेश्चन जो है जब भी आप सॉल्व करिए तो यह इसी तरह से लिख के करिए, अदरवाइज गलत हो जाएगा।
यह क्वेश्चन बताइए, गुलाबी क्रांति, पिंक रिवोल्यूशन किससे संबंधित है? कपास से, लहसुन से, अंगूर से, प्याज से। तो प्याज का रंग क्या होता है? गुलाबी होता है। अंगूर का गुलाबी नहीं होता ना, लहसुन होता है। कपास से एक बार आप हो सकते थे। तो जो पिंक रिवोल्यूशन है वह प्याज से संबंधित है, याद कर लीजिए, ज्यादा सोचने की जरूरत नहीं है। फिर क्रांतियां हैं, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? हरित क्रांति कृषि से है, नीली क्रांति कुक्कुट पालन से है, श्वेत क्रांति दूध से है, सुनहरी क्रांति उद्यान से है। तो इसमें बताना है कौन सुमेलित नहीं है। तो यह आप जानते हैं, यह जानते हैं, इन दोनों में आपको डाउट हो सकता है। तो नीली क्रांति भी आप जानते हैं कि मछली पालन से है, ना कि जो है मुर्गी पालन से। तो मछली पालन से, तो यह जो है क्या हो जाएगा आपका सुमेलित नहीं होगा, तो आंसर हो जाएगा सी, प्याज से। वेरी गुड। हाँ, इस क्वेश्चन 87 नंबर का क्वेश्चन देखिए, 387, पीली क्रांति यानी येलो रिवोल्यूशन जो है किससे संबंधित है? अनाज, तिलहन, दूध और मत्स्य। तो मछली का आप जानते हैं नीली, दूध का आप जानते हैं व्हाइट, ठीक, अनाज का जानते हैं आप ग्रीन रिवोल्यूशन, तो तिलहन का हो जाएगा, तिलहन जो है पीला पीला होता है, पीला पीला सरसों होती है, सरसों का फूल जो है पीला पीला खिलता है, तो पीली क्रांति जो है आपकी तिलहन से हो जाएगी, ठीक है, नीली मछली, ठीक है, वेरी गुड। जीरो टिल बीज एवं उर्वरक ड्रिल विकसित किया गया। जीरो टिल बीज मतलब देखिए, जीरो टिल बीज का मतलब है कि बिना खेत की जुताई किए, ठीक, बिना खेत की जुताई किए जो है क्या किया जाए, खेती की जाए। तो यह तकनीक जो विकसित की गई है एक यूनिवर्सिटी के द्वारा विकसित की गई है और जो भारत की पहली एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी थी उसी के द्वारा विकसित की गई है। तो इसका ना, इसका आंसर क्या हो जाएगा? मैंने इतना हिंट दे दिया कि जीरो टिल का मतलब कि बिना खेत की जुताई किए खेती करना, ठीक है। और तो यह तकनीक जो जीरो टिल बीज और उर्वरक ड्रिल जो विकसित की गया है वो भारत के पहले कृषि विश्वविद्यालय ने किया है और उसका नाम क्या है? I A R I New Delhi, I I S R Lucknow, G B Pant Pant कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय Pantnagar, P A U Punjab university Ludhiana, Punjab agriculture university Ludhiana. तो इसका आंसर क्या है? पहला है विश्वविद्यालय पंतनगर, इसने जो है विकसित किया था।